स्वागत है दोस्तों आपकी अपनी पाठशाला में और मैं हूं आपका SDP Guruji. तो चलिए आज हम लोग देखने वाले हैं कैसे आप लोग तीन नंबर में से सबसे बड़ा नंबर फाइंड आउट कर सकते हैं और वो भी शॉर्टकट टेक्निक के थ्रू। जी हाँ, लास्ट वीडियो के कंपेयर में यहाँ पे आपका लाइन ऑफ कोड कम होने वाला है दोस्तों। तो जल्दी से चलते हैं इंप्लीमेंटेशन पार्ट की तरफ। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग ले लेते हैं तीन नंबर, जैसे हमने पिछले प्रोग्राम में भी लिया था। यहाँ पे ए ले लिया मैंने बारह, बी ले लिया चौदह और सी ले लिया मैंने बीस। अब मैं यहाँ पे साइमल्टेनियसली दो कंडीशन चेक करूंगा दोस्तों logical operator की मदद के थ्रू। यहाँ पे मैंने चेक करना है if A is greater than और equals to B and if A is greater than equals to C, तो आप लोगों का आउटपुट आ जाएगा that directly A is greater, मतलब आपका दोनों भी नंबर चेक हो चुका है, the number A is greater आप लोगों ने यहां पे लिख देना है। अब यहां पे एक नंबर की कंडीशन तो चेक कर ली, दूसरे नंबर की कंडीशन आप लोग चेक कर सकते हो एलिफ के थ्रू। तो यहां पे एलिफ के अंदर मैं लिख दूंगा if B is greater than equals to A and B is greater than equals to C, तो आप लोगों का प्रिंट स्टेटमेंट में आ जाएगा the number number B is greater. और उसके बाद बचता क्या है, बचता आपका एल्स पार्ट है दोस्तों, जहां पे आपने डायरेक्टली लिख देना बिना कोई कंडीशन के थ्रू, क्योंकि एक ही तो कंडीशन बची है। यहां पे आपने लिखना नंबर सी इज ग्रेटर। जी हाँ, अब F5 press करके एग्जीक्यूट करना है और चेक करना है। यहां पे output directly C is greater मिल रहा है। कैसे, चलिए इंप्लीमेंटेशन देख लेते हैं। सबसे पहले आपका नंबर आएगा यहां पे, यहां पे होगा चेक, क्या 11 ग्रेटर है 14 से? जी हाँ, बिल्कुल ग्रेटर है। अरे नहीं है भैया, 11 से ग्रेटर कैसे हो गया 14? यहां पे आप लोगों ने चेक करना है क्या आपका 11 14 से बड़ा है? नहीं है, तो दूसरे नंबर के साथ चेक करिए, क्या 11 आपका 20 से बड़ा है? नहीं है, तो आपका ये कंडीशन इफ तो हो गया फेल। उसके बाद आपने बी को कंपेयर करना है ए के साथ, क्या आपका 14 जो है वो 11 से बड़ा है? हाँ हाँ बिल्कुल बड़ा है। उसके बाद आपने क्या चेक करना है, क्या आपका जो बी है वो सी से भी बड़ा है? बी मतलब 14 क्या आपका 20 से भी बड़ा है? नहीं, ये तो फेल हो गया, मतलब बच गया आपका एल्स पार्ट, इसलिए आप लोगों का आउटपुट मिलेगा ये सी इज ग्रेटर। आप लोगों को मैं बता दूं एंड का इंपॉर्टेंस क्या है। And operator ये एक logical operator है दोस्तों, इसके ऊपर डिटेल में मैंने वीडियो बनाई है, अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो देख लीजिए। यहां पे क्या करता है And operator, दो, दोनों के दोनों ऑपरेंड की कंडीशन अगर ट्रू होती है तब ये आप लोगों का आउटपुट मिलता है ट्रू। इसका मतलब यहां पे दोनों कंडीशन फॉल्स थी, इसलिए मिले आप लोगों को फॉल्स।
और यहाँ पे क्योंकि दोनों में से एक कंडीशन फॉल्स थी इसलिए आप लोगों को मिला फॉल्स, और बचता तो आपका आखिरी का कंडीशन है जो है एल्स, जो कि रह गया ट्रू, इसलिए आपको मिला दोस्तों सी इज ग्रेटर। तो आप लोगों के इंफॉर्मेशन के लिए मैं बता दूं दोस्तों, हमारी ऑफिशियल वेबसाइट आ चुकी है S D P Guruji dot in, आप लोग चेक कर सकते हैं, जहां पे आप लोगों को नोट्स, प्रोग्राम्स, एमसीक्यू क्वेश्चन, साथ ही साथ प्रोजेक्ट के कोड्स और आप लोगों को इंपॉर्टेंट अपडेट्स भी मिलती रहेंगी, टेक्निकल न्यूज़ भी मिलती रहेंगी। और आप लोग प्ले स्टोर से हमारा एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। एप्लीकेशन के लिंक और वेबसाइट के लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में बता दे रहा हूं, तो जल्दी से विजिट करिए और सब्सक्राइब करिए अगर आप लोग नए हैं चैनल के ऊपर, और लाइक करिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आया। थैंक यू सो मच दोस्तों, have a nice day, stay safe, stay at your.